Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Honda Rebel three hundred के बारे में। तो पहले तो मैं बता दूं कि आपको इंटरनेशनल मार्केट में Honda Rebel three hundred और Honda Rebel five hundred पहले से लॉन्च है और आपने जो स्टार्टिंग में टीजर देखा था ये Honda Rebel three hundred का ही है, जिसमें हमें ये समझाया जा रहा है कि इस बाइक में कितना पावरफुल साउंड मिलने वाला है। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। इस वीडियो में मैं आपको इस बाइक के सारे डिटेल्स बताने की कोशिश करूँगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस बाइक का जो लॉन्च डेट था वो तीस सितंबर दो हज़ार बीस का था, बट कुछ रीज़न के वजह से ये बाइक अभी तक लॉन्च नहीं हो पाई है। जैसा कि आप सभी जानते होंगे, होंडा ने एक न्यू बाइक लॉन्च की है जिसका नाम है Honda Highness C B three hundred. तो इस वजह से ये अभी अवेलेबल नहीं है मार्केट में, बट ये आपको जल्द ही इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाएगा। हालांकि अभी न्यूज़ ऐसा निकल के आ रहा है कि Honda Rebel three hundred इस साल के एंड मंथ में दिसंबर में आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब इस साल दिसंबर के महीने में इसको लॉन्च किया जा सकता है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं इस बाइक के सारे फीचर्स के बारे में और देखते हैं कि क्या कुछ हमें मिलने वाला है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, ये लड़की जो राइड कर रही है बाइक, ये आपको इस बाइक में नहीं मिलने वाला है। ये मैं मजाक कर रहा था, अब ओरिजिनल पॉइंट पे आते हैं। Honda Rebel three hundred में आपको टू एटी सिक्स सी सी का single cylinder four stroke liquid cool D O H C S I engine देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस बाइक के पावर प्रोड्यूसिंग की। तो आपको इस बाइक में आठ हज़ार आर पी एम पे तीस पॉइंट फोर पी एस का पावर मिल जाता है और साढ़े छः हज़ार आर पी एम पे twenty seven point four newton metre का टॉर्क मिल जाता है। आपको इस बाइक में सिक्स स्पीड गियर बॉक्स भी देखने को मिल जाएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस बाइक की ब्रेकिंग सिस्टम की। तो आपको इस बाइक में डुअल चैनल ए बी एस देखने को मिल जाएगा। फ्रंट में to ninety six M M का और रियर में टू फोर्टी एम एम का हाइड्रोलिक डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। और इस बाइक में आपको स्लिपर क्लच भी देखने को मिल जाएगा। सस्पेंशन की बात करें तो फ्रंट में आपको इकतालीस एम एम का टेलीस्कोपिक फोर्क दिया गया है इस बाइक में और रियर में ट्विन शॉक ऑब्जर्वर को लगाया गया है। आपको इस बाइक में मैक्सिमम जो पार्ट्स है इसके वो राउंड शेप में नजर आएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं इसका हेडलाइट राउंड शेप में होगा, मिरर जो होगा राउंड शेप में होगा, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो होगा वो सब राउंड शेप में ही होगा। तो मैक्सिमम पार्ट्स इसमें राउंड शेप में दिया गया है, जैसा कि इंडिकेटर में भी राउंड शेप दिया गया है। लाइटिंग की बात करें तो आपको इस बाइक में फुल्ली एल ई डी हेडलाइट देखने को मिल जाता है। टेल लाइट में भी आपको एल ई डी देखने को मिलेगा और इंडिकेटर में भी आपको एल ई डी देखने को मिलेगा। पेट्रोल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो आपको इस बाइक में ग्यारह पॉइंट दो लीटर का पेट्रोल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाता है। माइलेज की अगर बात करें तो बत्तीस से पैंतीस किलोमीटर तक का आपको माइलेज मिल जाएगा। और अगर इसके टॉप स्पीड की बात करें तो एक सौ दस प्लस का टॉप स्पीड आपको देखने को मिल जाता है। पेट्रोल टैंक का जो इसका डिजाइन है वो नैरो टाइप का बनाया गया, जो कि इंडियन मार्केट में बहुत ही कम बाइकों में देखने को मिलता है। तो ये बाइक एक इंडियन मार्केट में तहलका मचा सकती है, क्योंकि इसका लुक अभी तक इंडियन मार्केट में किसी और बाइक में नहीं दिया गया है। ये एक क्रूजर बाइक है तो इसका जो सीट हाइट है वो काफ़ी कम होने वाला है। तो इस बाइक का जो सीट हाइट है वो छह सौ नब्बे एम एम का सीट हाइट दिया गया है और इसका जो हैंडल बार है वो आप देख सकते हैं कि ऊपर की तरफ बनाया गया है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो आपको इसमें राउंड शेप के फुल्ली डिजिटल कंसोल देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको speedometer, tachometer, odometer, trip, clock, fuel gauge, A B S light, जो बेसिक डिटेल्स है वो आपको इसके कंसोल में देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं Honda Rebel three hundred के टायर के बारे में। तो आपको इस बाइक में फ्रंट में एक सौ तीस बाई नब्बे सोलह सेक्शन के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है और रियर में एक सौ पचास बाई अस्सी सोलह सेक्शन के ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। और अगर इसके व्हील्स की बात करें तो आपको इस बाइक में एलॉय व्हील देखने को मिल जाएगा फ्रंट और रियर दोनों में। इस बाइक का जो व्हील साइज होने वाला है फ्रंट और रियर दोनों में आपको सोलह इंचेस के व्हील साइज को देखने को मिल जाता है। तो चलिए बात कर लेते हैं इस बाइक का वेट क्या होने वाला है। तो इस बाइक का वेट एक सौ छप्पन के जी होने वाला है, वन सिक्सटी फाइव के जी आपको इस बाइक का वेट देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं कि इंडियन मार्केट में हमें ये कौन कौन से कलर में अवेलेबल होने वाली है। तो इस बाइक में आपको ग्रे, ब्लैक और ब्लू कलर देखने को मिल जाएगा। इस बाइक में मतलब आपको तीन कलर वेरिएंट देखने को मिल जाता है। और जो इसका लॉन्चिंग कलर होने वाला है वो होने वाला ब्लू कलर, मतलब ये बाइक जो लॉन्च होगी वो ब्लू कलर में ही लॉन्च होने वाली है। तो चलिए बात कर लेते हैं इस बाइक की मेन पॉइंट की कि इस बाइक का प्राइस क्या होने वाला है। तो Honda Rebel three hundred का जो एक्सपेक्टेड प्राइस है वो एक्स शोरूम दो लाख से लेकर दो लाख तीस हज़ार तक हो सकता है। तो ये थे Honda Rebel three hundred के कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राइड विद बाइक।